अस्सलाम वालेकुम good morning everyone on Shahid Talks. और आज मैं थोड़ी सी वीज़ा और इमिग्रेशन की इंफॉर्मेशन शेयर करने लगा हूँ आप लोगों के साथ। तकरीबन एक मंथ हुआ है uae ने जो है शायद बहुत सारे लोगों को पता होगा पाँच साल का जो है tourist visa जो है वो जो है वो उसकी पॉलिसी बनाई है। ये उन लोगों के लिए जो you uae को फॉर लॉन्ग टर्म जो है टूरिस्ट पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं। But remember one thing, this is not a work visa, employment visa नहीं है, इवन दो कि ये पाँच साल का tourist visa है। सो, यानी इस वीज़े के ऊपर आप काम नहीं कर सकते, आप कुछ uh, जो है वो नौकरी या कुछ जॉब कारोबार इस तरह का कुछ भी सीन, सिर्फ ये पर्पज़ जो है ऑफिशियल टूरिज़्म के लिए, उन लोगों के लिए कि जिन जो बार बार uae को विज़िट करना चाहते हैं, जिनका विज़िट होता है। और इसमें जो है कुछ कुछ चीज़ें हैं, जैसे इसमें सबसे पहले तो ये है कि आप अगर आपका वीज़ा लग जाता है, जब लगता है तो सिक्सटी डेज़ वीज़ा इशू होने के सिक्सटी डेज़ तक आप आपने जो है ट्रैवल करना है। मतलब उससे ऊपर अगर टाइम हो जाता है तो आप ट्रैवल नहीं कर सकते और आप जो है कॉन्टीन्यूसली आप जो है लंबा अरसा स्टे नहीं कर सकते। <clears throat> तीन महीने मतलब नाइन्टी डेज़ के बाद आपको जो है वो एग्जिट करना है, इवन दो कि आप उसको वन एटी डेज़ के लिए फर्दर एक्सटेंड कर सकते हैं, बट ये है कि उसको नाइन्टी नाइन्टी डेज़ के बाद आपको एग्जिट करके then आपको वापस आना है। मतलब उसके बाद जो है आप जो मतलब कभी भी मतलब जितना बार चाहे मल्टीपल, बेसिकली ये multiple entry visa, tourist multiple entry visa, आप कभी भी आ, आ जा सकते हैं, जितना जितना बार आपका मतलब आ, दिल कर रहा है, स्केड्यूल बन रहा है। तो ये जो वीज़ा है उन लोगों के लिए है। अगेन ये वर्क वीज़ा या एम्प्लॉयमेंट वीज़ा नहीं है। तो इसके लिए बट थोड़ी सी इसमें कंडीशंस हैं और ये अप्लाई कैसे होना है, और अप्लाई ऐसे होना है कि आपको इसके लिए किसी एजेंट की ज़रूरत नहीं है। ये it's very easy to apply online, इसको आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और मैं वो लिंक शेयर करूँगा, नीचे लिंक शेयर कर दूँगा, आप उसमें देख लीजिएगा। और इसकी जो फ़ीस है वो छः सौ साठ, six hundred and sixty uae dirhams है। मतलब ये ये फ़ीस है पाँच साल के मल्टीपल एंट्री टूरिस्ट वीज़े के लिए। और इसके लिए डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आप जब उस पर जाएंगे लिंक पे ऑनलाइन तो वहाँ पे जो फॉर्म है सारा फिल करेंगे। मतलब उसमें बेसिक रिक्वायरमेंट जो मोटी मोटी मैं आपको वो बता देता हूँ, वो ये है कि आपके जो है मतलब आपका बैंक अकाउंट जो मिनिमम सेवन हंड्रेड थाउजेंड जो पाकिस्तानी है वो होना चाहिए। और उसके बाद जो है आपके पास एक साल की मेडिकल इंश्योरेंस होनी चाहिए। और उसके बाद आपके पास होटल की बुकिंग शो करने के लिए जब आप, आप जब अराइव होते हैं तो आप शो करेंगे कि भाई आपकी जो है होटल बुकिंग जो है वो हुई पड़ी है। और उसके बाद ऑफ कोर्स आपको रिटर्न टिकट भी शो करना है। मतलब these are the basic जो है मेन रिक्वायरमेंट्स हैं। और मतलब ये बेसिक्स है। सो आप, आप जो है ऑनलाइन ऑनलाइन खुद खुद भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। आ, मतलब एजेंट्स की ज़रूरत नहीं है। There is no need of any agent आप ऑनलाइन जाएँ और उसमें सिंपल फॉर्म फिल करें और जो उसको बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं। सो आप जो आप आप five years के लिए जो आपके पास tourist visa आ गया है so you can any time you can travel और स्पेशली उन लोगों के लिए जो ट्रैवल करना चाहते हैं but not for the work purpose employment purpose so even though it's it's a really good opportunity मतलब it's a really good good thing for all the people कि now it's very easy to travel I mean कि एक, एक बड़ा सिंपल प्रोसीजर है। Go online apply it fill the form and uh, and fulfill the basic requirements like uh, hotel uh, hotel booking, return air ticket, bank statement, uh, 700,000 Pakistani rupees and uh, you can say अगर इसको डॉलर्स में बात करें तो four thousand dollars at least four thousand dollars at least की बैंक स्टेटमेंट जो है वो uh, आपकी होनी चाहिए। और उसके बाद जो है I mean कभी भी आ आ जा सकते हैं थ्री मंथ्स के बाद एग्जिट करें आ जाएँ या उसके वन एटी डेज़ को फर्दर एक्सटेंड कर लें। So it's a very good thing it's a very good initiative. So it's been uh, almost I think one month that has been issued. One month हो चुका है। So I thought I have share with you guys again. Uh, thank you for watching Shahid Talks uh, and uh, कोई भी क्वेश्चन हो you can comment in the comment section और वीडियो को लाइक कीजिएगा if you like it और uh, फिर दोबारा किसी और टॉपिक पर बात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। Thank you so much and अपना ख्याल रखिएगा।